Hello friends, welcome back to my channel. तो जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले पाँच वीडियोस में हमने मधुबनी आर्ट क्या है और इसकी विभिन्न शैलियाँ क्या हैं इनके बारे में बात की और मधुबनी आर्ट को और भी अच्छी तरह समझने की कोशिश की। इसी श्रृंखला में आज हम पांचवी और आखिरी शैली गोदना शैली के बारे में बात करेंगे। गोदना शैली मधुबनी आर्ट की सबसे सिंपल और बहुत ही खूबसूरत शैली है और ऐसा माना जाता है कि गोदना शैली का आरंभ Chano Devi जी द्वारा किया गया और सबसे पहला गोदना बनाने के लिए बांस के पेन और काजल का इस्तेमाल किया गया। आमतौर पर गोदना हाथों और पैरों पर बनवाया जाता है, लेकिन पूरे शरीर पर, यहाँ तक कि चेहरे पर और गर्दन पर भी इसके उदाहरण देखने को मिलते हैं। इस शैली में मुख्य रूप से फूल, पत्ते, पशु पक्षी, मानव आकृतियाँ, खेत खलिहान, tree of Life और भगवान की आकृतियाँ जैसे भगवान Shiva, Krishna, गणेश जी वगैरह की आकृतियाँ बनाई जाती हैं। लेकिन panma यानी कि पान की आकृति गोदना शैली की सबसे लोकप्रिय आकृति है और विभिन्न तरीकों से इसे बनाया जाता है। आमतौर पर लोग इसे अपने हाथ पर बनवाते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी गोदना शैली के बारे में। फिर लौटूंगी एक नए वीडियो के साथ और हम बनाएंगे tree of life. So be ready, see you.